Everyone, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। देश में इस समय इलेक्शन का माहौल है, सब जगह इलेक्शन का एक कह सकते हैं सैलाब आ चुका है। और अगर हम देखें तो वोटर्स अच्छे खासे परसेंटेज में वोटिंग कर रहे हैं। हर बार अगर देखें फर्स्ट फेज से लेके अब तक जितने फेज हुए हैं, हर फेज में परसेंटेज ऑफ वोटिंग बढ़ते जा रहा है। 2009, 2014, 2019, 2024 पिछले चार सेंट्रल इलेक्शन की बात करें तो इस समय हम सभी जानते हैं कि सभी लोगों को पता है कि यही सेम गवर्नमेंट फिर से एक बार आने वाले पाँच साल कंटिन्यू करेगी और इसी क्लैरिटी की वजह से निफ्टी और सेंसेक्स भी ऑलमोस्ट अपने लाइफ टाइम हाई की वजह से लाइफ टाइम हाई के पास है। लेकिन ओवरऑल सिनेरियो देखिए स्पेसिफिकली stock market का, तो इस समय निफ्टी और सेंसेक्स एक कह सकते हैं बड़ी दौड़ के लिए तैयार हो चुके हैं, बड़ी रैली के लिए तैयार हो चुके हैं। और इलेक्शन के बाद हर बार stock market ने अच्छा खासा रिटर्न दिया, अच्छी खासी रैली दी है। तो इस बार 4 जून 2024 को जब इलेक्शन के रिजल्ट्स आएंगे उसके बाद stock market में कैसी हलचल होगी ये हम सभी जानते हैं। ऑलरेडी पिछले एक हफ्ते में दो बड़े स्टेटमेंट आए हैं अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी जी की तरफ से कि इलेक्शन के बाद stock market ऊपर की तरफ स्काई रॉकेट होके जाएगा और इसीलिए आप सभी को ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर ऐसे स्टॉक्स अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करके रखने चाहिए एटलीस्ट 12 महीने के लिए, जो पीएसयू गवर्नमेंट स्टॉक्स हो, पीएसयू सेक्टर्स को बिलोंग करते हो और जिनमें मेजॉरिटी होल्डिंग्स गवर्नमेंट का हो। इस समय इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले डेटा बताऊंगा 1999 से लेकर 2019 तक पिछले पांच सेंट्रल इलेक्शन में होने के बाद कैसे stock market ने रिटर्न्स दिया अपने investors को, साथ ही में 2019 से लेकर 2024 तक कैसे पीएसयू सेक्टर्स ने ग्रोथ दिया है और 10 ऐसे स्टॉक्स बताऊंगा जिसको आपको अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करने चाहिए। तो अगर इन 10 स्टॉक्स के बारे में जानना है, इलेक्शन के डेटा को समझना है, पिछले पांच इलेक्शन के डेटा को, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो को समझिएगा स्पेसिफिकली कैसे आपको आपके पोर्टफोलियो को बनाना है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो की शुरुआत में ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि स्पेसिफिकली ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, ऐसे इंटरेस्टिंग डेटा आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे, जिससे आपका पोर्टफोलियो हमेशा बेहतर और अच्छे से आपको रिटर्न दे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं सेंसेक्स और निफ्टी की जर्नी अगर देखें इलेक्शन में कैसे उन्होंने आउट परफॉर्म किया है मार्केट को। 2009, 2014, 2019 में स्पेसिफिकली सेंसेक्स और निफ्टी ने अच्छा खासा पॉजिटिव रिटर्न दिया है। और अगर 2009 की बात करें स्पेसिफिकली तो निफ्टी और सेंसेक्स ने 26 और 24% का रिटर्न दिया है। ये इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद है।
अगर वॉलेटिलिटी की बात करें, जो हमने पिछले डेढ़ से दो महीने में हम देख रहे हैं मार्केट में अच्छी खासी वॉलेटिलिटी बढ़ चुकी है। 1999 का डेटा देखें, रिजल्ट्स के एक साल पहले यानी इलेक्शन का एक साल पहले अगर हम देखें तो मार्केट ने 50% का रिटर्न दिया था। इलेक्शन के मंथ में अगर देखें तो 3.3% का रिटर्न। इलेक्शन के रिजल्ट्स के आने के बाद यानी आफ्टर इलेक्शन रिजल्ट्स अनाउंस्ड एक महीने में नेगेटिव 0.8%। रिजल्ट्स अगर देखें एक साल में यानी इलेक्शन के एक साल के बाद नेगेटिव 13% का रिटर्न, लेकिन अगर दो साल का देखें तो 37%। सेम वे 2004 का इलेक्शन के पहले 98% का रिटर्न, इलेक्शन के दो साल के बाद 121% का रिटर्न। 2009 की बात करें तो 2009 में इलेक्शन के मंथ में ही 26% का रिटर्न, इलेक्शन के एक महीने बाद 6.8% का रिटर्न, रिजल्ट्स अनाउंस होने के बाद 31% का रिटर्न और दो साल के बाद करीबन 7% का रिटर्न। 2014 में 16% का रिटर्न, इलेक्शन के मंथ में 8% का रिटर्न, इलेक्शन के रिजल्ट्स के बाद 20% का रिटर्न और दो साल के बाद अगर हम देखें तो 37% का रिटर्न। एवरेज अगर देखें 1999 से लेकर 2019 तक का रिजल्ट्स के दो साल बाद मार्केट ने 41% का रिटर्न दिया है और इलेक्शन के एक साल पहले देखें तो 29% का रिटर्न, इलेक्शन के मंथ में 6% का रिटर्न। हिस्टोरिकल एनालिसिस करें 1999, 2004, 2009, 2014 और 2019 यानी पिछले पांच सेंट्रल इलेक्शन का देखें, अगर हिस्टोरिकल एनालिसिस करें तो एवरेज रिटर्न 21% का रिटर्न मिला है पिछले पांच सेंट्रल इलेक्शन में। निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है जिस हिसाब से निफ्टी पॉइज्ड है और जिस हिसाब से निफ्टी ने एक एक्सपोनेंशियल रैली ऑलरेडी पास्ट में दे दिया है, उसके बाद करेक्शन भी दिया नीचे। तीन बार हम इक्कीस सात सौ के लेवल्स को टच टच करके आए हैं पिछले तीन से चार महीने में और इस समय अगर हम देखें तो निफ्टी आराम से 17 से 18% की रैली देने के लिए तैयार है। 24,000 का लेवल 2024 में आपको इजीली देखने मिल जाएगा। मार्केट परफॉर्मेंस की बात करें तो 1980 में अगर हम देखें तो 25% का रिटर्न, 1984 में करीबन 7.5% का रिटर्न, 1989 में 16.8% का रिटर्न, 1991 में 82% का रिटर्न, 96 में नेगेटिव 0.8% का रिटर्न, 98 में नेगेटिव 16.5% का रिटर्न, 99 में 63% का रिटर्न, 2004 में 13% का रिटर्न, 2009 में 81% का रिटर्न, 2014 में 30% का रिटर्न और 2019 में 14.3% का रिटर्न। तो ये क्लियरली डेटा दिखा रहा है कि इस समय मार्केट अच्छे खासे लेवल्स पे है और जिस लेवल पे है वहां से अच्छी खासी रैली मार्केट कंटिन्यू करेगा।
तो अब आते हैं स्टॉक्स पे, कौन से स्टॉक्स है वो आपको ध्यान में रखना है इस इलेक्शन के लिए। सबसे पहला सेक्टर है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो हर बार हम देखते हैं बजट में गवर्नमेंट का मेजर फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर पे ही रहता है और इस समय अगर हम देखें तो गवर्नमेंट ने ज़्यादा करके ऐसी कंपनीज को ज़्यादा बूस्ट दिया है जिसमें खुद की होल्डिंग ज़्यादा है, यानी गवर्नमेंट होल्डिंग्स वाले स्टॉक्स यानी पीएसयू इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स यहाँ पे ज़्यादा फोकस है। और लोकल फॉर वोकल ये जो नारा है ये क्लियरली पिछले दो सालों में क्लियरली प्रूव किया है गवर्नमेंट ने कि जितना हो सके पीएसयू कंपनीज को वो आगे बढ़ाएंगे। उसमें से सबसे बड़ा एग्जांपल है डिफेंस सेक्टर, दूसरा एग्जांपल है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो सबसे पहला जो स्टॉक आपको ध्यान में रखना है वो है आरवीएनएल। आरवीएनएल की बात करें तो ये गवर्नमेंट वर्किंग कह सकते हैं स्टॉक है या गवर्नमेंट वर्किंग कंपनी है जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के नीचे आती है। 72% शेयर होल्डिंग इस कंपनी का आरवीएनएल का अगर हम देखें तो गवर्नमेंट के पास है, यानी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के पास है। ओवरऑल देखें तो आरवीएनएल रेल इंफ्रास्ट्रक्चर में साथ ही में new gauge conversions, setting up new lines and railway electrification के लिए काम करती है। पिछले सेल्स ग्रोथ देखें तो करीबन 12% के आसपास है कंपाउंड एनुअल ग्रोथ सीएजीआर जिसे हम कहते हैं पिछले तीन साल का। और अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न्स देखें आने वाले कुछ सालों में तो यहाँ पे ऑलमोस्ट डबल होगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें तो करीबन 6% के आसपास आरवीएनएल ने मेंटेन रखा है। नेट प्रॉफिट देखें तो करीबन 20% के आसपास है पिछले तीन सालों का। करंटली स्टॉक 290 से थ्री, थ्री हंड्रेड के, 290 से 300 के आसपास चल रहा है। और अगर हम देखें तो एक्सपोनेंशियली ये जो स्टॉक है 50% 50 डे एक्सपोनेंशियल एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है और इस समय अच्छे खासे लेवल्स पे इन टर्म्स ऑफ टेक्निकल। दूसरा स्टॉक आपको ध्यान में रखना है पेट्रोनेट एलएनजी। स्टॉक्स पे ध्यान रखिए जो मैं स्टॉक्स बता रहा हूँ, पहला आरवीएनएल, दूसरा है पेट्रोनेट। पेट्रोनेट एलएनजी की बात करें तो यहाँ पे Petronet LNG government of India की तरफ से नेचुरल गैस लिक्विड को इंपोर्ट करता है जिसे हम कहते हैं एलएनजी, और उसका रीगैसिफिकेशन इंडिया में करता है। पेट्रोनेट एलएनजी का अगर हम देखें तो जॉइंट वेंचर है चार मेजर ओएमसी कंपनीज के साथ, जिसमें से गेल, ओएनजीसी, आईओसी और यहाँ पे बीपीसीएल के साथ है। करंटली देखें तो each one of the holds is 12.5% stake in Petronet. ये चारों कंपनीज में से अगर हम देखें तो 12.5% स्टेक पेट्रोनेट में इनका है। लास्ट तीन साल का अगर रेवेन्यू ग्रोथ देखें तो करीबन 19% के आसपास आ रहा है। एक्सपेक्टेड नेट प्रॉफिट अगर हम देखें तो करीबन 20% के आसपास होगा और प्राइस टू अर्निंग रेशियो यानी पी रेशियो देखें तो 11.6 के आसपास है। स्टॉक इस समय 290 से 320 के बीच में ट्रेड कर रहा है और ये इस समय अगर हम देखें तो आरएसआई इसका 60 के आसपास है, जो अच्छे खासे लेवल पे है। तीसरा स्टॉक है आईआरसीटीसी।
आईआरसीटीसी हम सभी जानते हैं एक मोनोपोली कंपनी है, government owned Indian railway company है। आईआरसीटीसी मेजॉरिटी अपनी ticketing, catering and tourism services provide करती है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इसमें 62% का होल्डिंग है और अगर हम देखें एलआईसी का 9% का होल्डिंग है। 55% अगर रेवेन्यू देखें तो आता है टिकटिंग की तरफ से और 27% आता है केटरिंग की तरफ से। Year on year compound sales देखें तो तीन साल में 15% के आसपास ग्रो हुआ है। नेट प्रॉफिट करीबन 24% के आसपास है और आरओई देखें तो 45% के आसपास है। कंपनी नियरली डेट फ्री है और मोनोपोली है इस कंपनी का इस पर्टिकुलर सेक्टर में। टेक्निकल एनालिसिस देखें तो स्टॉक इस समय 950 के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के साथ ट्रेड कर रहा है और आने वाले दिनों में जैसे ही 1150 क्रॉस करेगा ये स्टॉक ऊपर की तरफ स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग रैली जनरेट करेगा। पीएसयू बैंक्स की बात करें तो सबसे पहला नाम है bank of India. Bank of India की बात करें तो बैंक ऑफ इंडिया ने यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2024 में ऑलमोस्ट 30% का ग्रोथ दिया है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन देखें तो करीबन 9% के आसपास है। नेट प्रॉफिट देखें तो 100% आया है, 100% के साथ ग्रो हुआ है पिछले चार क्वार्टर में। पी रेशियो देखें तो 9.4 के आसपास है। टेक्निकली ये स्टॉक अच्छे खासे लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। पिछले 10 सालों में ये स्टॉक ने अंडर परफॉर्म किया है, लेकिन पिछले दो सालों में पीएसयू बैंक्स ने काफी अच्छे से आउट परफॉर्म किया है और इस समय ये अपने 50 डे और 200 डे ईएमएस के ऊपर ट्रेड कर रहा है। जैसे ही ये स्टॉक 140 से 150 का लेवल क्रॉस करता है, ये स्टॉक भी स्काई रॉकेट की तरफ ऊपर की तरफ जाएगा। इंडिया इंडियन इंडियन बैंक की बात करें तो और एक ऐसा बैंक है जिसने पिछले 10 सालों में कुछ भी परफॉर्म नहीं किया है, लेकिन पिछले दो सालों में जैसे बैंक ऑफ इंडिया ने परफॉर्म किया उसी तरीके से इंडियन बैंक ने भी परफॉर्म किया है। इंडियन बैंक की बात करें तो पिछले एट आठ सालों में जो पॉजिटिव नेट इंटरेस्ट मार्जिन आया है वो अच्छे खासे लेवल्स के साथ ग्रो हुआ है। एंड ऑफ 2024 देखें तो ये जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो डबल होगा, यानी नेट प्रॉफिट डबल होगा यहाँ पे। पी रेशियो अगर हम देखें तो इस समय 8.8 के आसपास है, आरओई इस समय 10 अबाउट 10 के आसपास है और नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स एनपीए की बात करें तो सिर्फ 0.53 के आसपास है। टेक्निकली ये स्टॉक अच्छे खासे लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। 20 डे, 21 डे, 50 डे और 200 डे पॉइंट्स के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है और इस समय स्टॉक का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो है 490 के आसपास। स्टॉक इस समय 550 के आसपास ट्रेड कर रहा है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और एक ऐसा बैंक जिसने अपने नेट प्रॉफिट में पिछले चार क्वार्टर में 83% का ग्रोथ दिया है। एनपीएस अच्छे खासे कम हुए हैं और नेट एनपीए देखें तो इस समय इस समय 1.08 के आसपास है। पी रेशियो देखें तो 8.8 के आसपास है और आरओई देखें तो 11% के आसपास है। टेक्निकली ये स्टॉक अपने पांच साल के मूविंग एवरेज के ऊपर आ चुका है। जैसे ही ये स्टॉक 150 के ऊपर निकलेगा ये स्टॉक भी अच्छे खासे स्काई रॉकेट लेवल्स की तरह ऊपर जाएगा। और तीसरा जो मैं कहूँगा जो जिस पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए आपका वो है tourism and travel stock. Tourism and travel में सबसे पहले आता है इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन यानी आईटीडीसी। आईटीडीसी की बात करें तो रेवेन्यू करीबन 36% के आसपास ग्रो हुआ है पिछले एक साल में। प्रॉफिट देखें तो ऑलमोस्ट नियरली 50% के साथ ग्रो हुआ है। आरओई 19% के आसपास रिकॉर्ड किया गया है और गवर्नमेंट की देखें तो 87% होल्डिंग है और ये कंपनी कंप्लीटली डेट फ्री है।
करंटली देखें तो स्टॉक करीबन अच्छे अपने लेवल से पुल बैक कर रहा है, 600 के लेवल्स के आसपास ये इसने एक अच्छा स्ट्रॉन्ग रैली पुल बैक दी है, इस समय 670 के आसपास ट्रेड कर रहा है। और अगर देखें तो जैसे ही ये स्टॉक से 650 क्रॉस करता है, जो ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है, ये स्टॉक ऊपर की तरफ अच्छे खासे रैली की तरफ जाएगा। इंडियन होटल्स और एक ऐसी कंपनी जिसने अपने investors को पिछले तीन सालों में हमेशा पॉजिटिव रिटर्न दिया है। रेवेन्यू जंप 28 परसेंट का है पिछले एक साल में। स्पेसिफिकली देखें तो पिछले साल से 9 परसेंट का ग्रो हुआ है। नेट प्रॉफिट देखें तो 60 परसेंट के आसपास है। आरओई देखें तो 13 परसेंट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो 31 परसेंट के आसपास ग्रो हुआ है। स्टॉक ने करीबन 200 परसेंट का रिटर्न दिया है पिछले एक साल में और जो करेक्शन स्टॉक में आता है वैसे ही यहाँ पे नीचे बाइंग हो रही है, तो नीचे करेक्शन का लेवल है 550, जिस समय ये अच्छे खासे लेवल पे है और वहीं पे आपको अक्यूमुलेट करना है 550 570 के लेवल्स पे, और ये स्टॉक 600 को जैसे लेवल क्रॉस करता है ऊपर की तरफ ये स्टॉक जाएगा। वंडरला हॉलीडेज और एक ऐसा स्टॉक जिसने अपने रेवेन्यू को सीएजीआर जिसे हम कहते हैं वो 17 परसेंट के आसपास ग्रो किया है पिछले तीन साल में, 25 परसेंट का ग्रोथ एक साल में दिया है। नेट प्रॉफिट देखें तो 39 परसेंट का ग्रोथ है। आरओई देखें तो three between three to sixteen percent है और कंपनी डेट फ्री है और पी रेशियो देखें तो 33 के आसपास है। टेक्निकली ये स्टॉक भी पिछले एक साल में अगर हम देखें पिछले डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न दिया है, पिछले दो साल में तीन सौ परसेंट का रिटर्न दिया है और स्टॉक ने अच्छा खासा पुल बैक किया है। 21 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है on weekly chart basis. Financial services और एक ऐसा सेक्टर सेक्टर जिसमें आपको फोकस होना चाहिए वो है LIC of India. LIC of India हम सभी जानते हैं, अगर stock market में किसी कंपनी का मेजोरिटी होल्डिंग है वो है LIC of India. LIC का अगर देखें तो more than 60 percent market share in terms of total premium. Government की होल्डिंग देखें तो 96 परसेंट है एलआईसी में और एलआईसी के इन्वेस्टमेंट देखें तो करीबन 90 लिस्टेड कंपनीज में एलआईसी का इन्वेस्टमेंट है। एलआईसी ने अगर हम देखें तो पिछले आठ तीन साल में आठ परसेंट का सीएजीआर ग्रोथ दिया है। नेट प्रॉफिट देखें तो 138 परसेंट के आसपास ग्रो हुआ है। Return on equity 100 percent, P ratio 14 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ओवरऑल इन स्टॉक्स पे आपको फोकस करना है। election 2024 4 जून 2024 को हमें पता चल जाएगा कि 400 प्लस आ रहे हैं या 420 प्लस आ रहे हैं। जो भी होगा मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा और अमित शाह जी की होल्डिंग्स, narendra modi जी की होल्डिंग्स या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की होल्डिंग्स, इन सभी का मिक्सचर इन 10 स्टॉक्स में लाया हूं। तो स्पेसिफिकली इन 10 स्टॉक्स पे ध्यान दीजिए, अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करिए, लंबे समय के लिए होल्ड करिए। 4 जून 2024 के बाद stock market अच्छी खासी रैली करेगा और 2024 में हमें 24,000 का निफ्टी का लेवल आराम से देखने मिल जाएगा। Thank you.